दोस्तों नमस्कार, यहाँ बात करते हैं योग आयुर्वेद स्वास्थ्य के बारे में। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक रखकर, संतुलित रखकर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूंगा Oximeter के बारे में।
शरीर में ऑक्सीजन लेवल को नापने का यंत्र Oximeter. दोस्तों, जब से कोरोना वायरस का प्रकोप पूरे विश्व के साथ भारत में हुआ, तब से कोरोना वायरस के संक्रमण के कारण हमारे फेफड़ों में निमोनिया होने के कारण शरीर में ऑक्सीजन का लेवल गड़बड़ा जाता है, कम हो जाता है। उसी को नापने के लिए Oximeter का उपयोग किया जाता है। आज हम इसी के बारे में बात कर रहे हैं। दोस्तों, कोरोना का संक्रमण अब पूरे देश में बेकाबू होता जा रहा है या हो चुका है। इस बीच लक्षणों पर ध्यान देने और सही इलाज के अलावा एक शब्द बार बार सुना जा रहा है, वो है Oximeter. डॉक्टरों का कहना है कि हल्के लक्षण वाले कोरोना के मरीज घर पर ही रहते हुए प्रोटोकॉल का पालन करते हुए Oximeter नामक इस उपकरण का इस्तेमाल करिए। इसकी मदद से अनुमान लगाया जा सकता है कि कब किस मरीज को अस्पताल लाने की सख्त ज़रूरत है। इससे अस्पतालों पर भी बोझ कम होगा, जिससे ज़रूरतमंदों का सही समय पर इलाज मिल सकेगा। दोस्तों, क्यों है Oximeter की ज़रूरत? ये खून में ऑक्सीजन की उपलब्धता जांचने वाला मशीन है, यंत्र है। यानी इससे पता चलता है कि शरीर में लाल रक्त कणिकाएं आरबीसी कितनी ऑक्सीजन यहाँ से वहाँ ले जा रही है। खून में ऑक्सीजन के प्रभाव से ही सारे अंग काम करते हैं और ये जीवित रहने के लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, कोरोना वायरस फेफड़ों पर सबसे गंभीर वार करता दिख रहा है। ये इस अंग को काफ़ी नुकसान पहुंचाता पहुंचाता है और होता ये है कि एकाएक हल्के लक्षणों वाले मरीज का ऑक्सीजन स्तर कम हो जाता है और हालत बिगड़ने लग जाती है। इस स्थिति तक न पहुंचने के लिए ज़रूरी है कि कोरोना संक्रमित को होम आइसोलेशन में रहने के दौरान खून में ऑक्सीजन को नियमित तौर पर देखते रहिए। Oximeter यही संकेत देता है कि कब ऑक्सीजन का स्तर घट रहा है, शरीर में कितना ऑक्सीजन का लेवल होना चाहिए। इससे समय पर अस्पताल जाने से जान बचाई जा सकती है।
दोस्तों, किन के लिए ज़रूरी है ऑक्सीमीटर? वैसे तो डॉक्टर बच्चों और स्वस्थ वयस्क के लिए इस उपकरण की ज़रूरत नहीं बताते हैं, लेकिन संक्रमित होने के लिए सबके लिए ज़रूरी बताया जा रहा है। आमतौर पर क्रॉनिक हेल्थ कंडीशन वाले लोगों जैसे अस्थमा, हार्ट डिजीज़ और chronic obstructive pulmonary disease COPD के मरीजों के लिए खून में ऑक्सीजन की जांच नियमित तौर पर ज़रूरी है। दोस्तों, अब समझते हैं ये ऑक्सीमीटर उपकरण क्या है। ऑक्सीमीटर को पोर्टेबल पल्स ऑक्सीमीटर भी कहा जाता है, क्योंकि ये काफ़ी छोटी सी डिवाइस होती है जो यहाँ से वहाँ आसानी से ले जाई जा सकती है। देखने में ये कपड़ों पर लगने वाली क्लिप की तरह होती है, जिसे हाथ की उंगली में फंसाया जाता है, लेकिन इससे पहले इसे ऑन करते हैं। क्योंकि ये डिस्प्ले मशीन होती है तो तुरंत ही इसकी स्क्रीन पर ऑक्सीजन का स्तर दिखने लगता है। साथ में मरीज की पल्स यानी नब्ज का स्टेटस भी दिखता है। कोरोना के मरीज कुछ ही घंटों तक लगातार ये लेते रहे तो उन्हें पता चल, पता रहता है कि उसके लंग्स या फेफड़े ठीक तरह से काम कर रहे हैं। एक्यूरेसी में थोड़ी कमी भी है। दोस्तों, ऑक्सीमीटर की रीडिंग में दो प्रतिशत की घट बढ़ की संभावना भी होती है। इसे एरर विंडो कहा जाता है। इसका मतलब है कि स्क्रीन पर दिख रही रीडिंग मरीज के वास्तविक ब्लड ऑक्सीजन लेवल के दो पॉइंट कम या ज़्यादा हो सकती है। हालाँकि कम एक्यूरेसी के बाद भी तेज़ी से इससे रिजल्ट आने के कारण फिलहाल कोरोना संक्रमितों को होम आइसोलेशन के दौरान इसी से रिकॉर्ड रखने को कहा जाता है। दोस्तों, कब और कैसे हो इसका इस्तेमाल? पल्स ऑक्सीमीटर को वैसे तो इस्तेमाल करना एकदम आसान है, लेकिन इसके लिए भी कुछ नियम है। जैसे अगर नाखूनों पर गहरे रंग की नेल पॉलिश लगी हो तो रीडिंग गलत आ सकती है। इसलिए ज़रूरी है कि नेल पॉलिश हटाकर ये डिवाइस उंगलियों पर लगाइए। इसके अलावा काफ़ी ठंडे वातावरण में भी ऑक्सीमीटर को एक्यूरेसी गड़बड़ा जाती है, इसलिए ठंड हाथ ठंडे न हो ये भी ध्यान रखिए।
कितना होना चाहिए खून में ऑक्सीजन का स्तर? दोस्तों, इस्तेमाल से पहले ये जानना भी ज़रूरी है कि खून में ऑक्सीजन का सही स्तर कितना होना कितना होता है या होना चाहिए। कोरोना संक्रमित लेकिन इसके अलावा स्वस्थ व्यक्ति में रक्त में ऑक्सीजन का सैचुरेशन लेवल 95 से 100 फीसदी तक के बीच होता है। पिचानवे प्रतिशत से कम ऑक्सीजन लेवल इस बात का संकेत है कि उसके फेफड़ों में परेशानी हो रही है। ऑक्सीजन का स्तर अगर चौरानवे के नीचे जाने लगे तो सचेत हो जाना चाहिए और अगर ये स्तर तिरानवे या इससे नीचे हो जाए तो मरीज को तुरंत अस्पताल ले जाना चाहिए, क्योंकि ये संकेत है कि उसके शरीर की आठ प्रतिशत तक कोशिकाएं ऑक्सीजन को प्रभाव नहीं कर पा रही है। कहाँ मिल सकता है, कहाँ से लेना है? दोस्तों, कोरोना के दौरान ऑक्सीमीटर हर घर में रखने की सलाह विशेषज्ञ दे रहे हैं ताकि होम आइसोलेशन में मरीज की हालत मॉनिटर हो सके। ये डिवाइस किसी भी बड़ी मेडिकल दुकान में आसानी से मिल जाती है या इसे ऑनलाइन भी मंगवाया जा सकता है। ये कुछ सौ से लेकर कई हज़ार रुपए तक की मिलती है, जो अलग अलग ब्रांड की बात है। हालांकि इससे खास फर्क नहीं पड़ता। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। देखते रहे Lakhera Ayurveda को। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए और लेते रहिए योग आयुर्वेद स्वास्थ्य संबंधी नई नई जानकारियाँ। नमस्कार।